माइक पर गाने के फ़ायदे नुकसान क्या हैं? जैसा कि आप देख सकते हैं सामने एक कंडेंसर माइक है, ये एक डायनामिक माइक है और ये एक हेडफोन सेट है। तो आज ये पूरा वीडियो अगर आप देखते हैं तो मैं आपको समझाऊंगा कि इन इक्विपमेंट का इस्तेमाल कैसे करते हैं और इनके फ़ायदे नुकसान क्या हैं, क्या गाने में इनका कुछ फ़ायदा भी होता है और नुकसान भी होता है, रिकॉर्डिंग सिस्टम का, साउंड सिस्टम का। आज उस पर पूरी चर्चा करने जा रहे हैं, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा।
हम आंसुओं की तरह मुस्कुराने वाले थे Bhala Ghamo Se.
सबसे पहले तो आप सभी का शुक्रिया क्योंकि आपने ये वीडियो ऑन किया, Sangeet Pravah World को सब्सक्राइब किया। ये वीडियो जिसमें कि मैं अपने अनुभव अनुसार आप लोगों तक एक इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ, आपने ये इन्फॉर्मेशन और जगह बांटी और इस वीडियो को शेयर किया। सबसे पहले तो उस चीज़ के लिए आप सभी का शुक्रिया। आइए अब जानते हैं कि माइक्रोफोन्स के फ़ायदे नुकसान क्या हैं। सबसे पहले तो माइक्रोफोन्स पर बात करने से पहले हम ये देखते हैं साउंड सिस्टम का इन्वेंशन अगर किया गया या उसको बनाया गया तो उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। हम पहले भी हमारा काम चल ही रहा था, है ना, माइक्रोफोन्स नहीं थे, रिकॉर्डिंग सिस्टम नहीं था, तब भी हम लोग बातचीत करते थे, तब भी हम लोग <clears throat> public meetings में लोगों को एड्रेस करते थे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बातें किया करते थे। जैसा कि आपने देखा है, मुलाहिज़ा फरमाइए, होशियार, बाअदब, ऐसे बोला जाता था जब राजा की एंट्री होती थी इतना लाउडली, या कोई भी मीटिंग होती थी या कोई भी भाषण देना होता था तो वो लाउडली हो जाता था, जिसमें कि जो राजा था या जो भी ओरेटर है, जो भी बोल रहा है, वो ज़ोर ज़ोर से बोलकर पूरी पब्लिक को, पूरी आवाम को एड्रेस कर लिया करता था। फिर ये साउंड सिस्टम और इस सब की ज़रूरत क्यों पड़ी, इस पर हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। जैसा कि हम जानते ही हैं, माइक्रोफोन्स और स्पीकर्स हमारे साउंड को एनहेंस करते हैं। हमारा जो वॉइस थ्रो है वो जाहिर है कि उतना नहीं है, हम कितना भी लाउड चिल्ला लें तो उतना नहीं हो पाएगा कि यहाँ से हम एक पर्टिकुलर डिस्टेंस और एक पर्टिकुलर भीड़ को, यानी एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ पीपल को ही एड्रेस कर सकते हैं। और उसमें भी ये होगा कि सामने वाले को वो बहुत लाउड सुनाई देगा, पीछे वाले को वो कम लाउड सुनाई देगा, है ना। तो वो एक जो डिसबैलेंस है, ये जो अनबैलेंस है वॉइस का, ये रहता है जब भी हम लाइव अगर पब्लिक को बिना माइक्रोफोन के अगर हम एड्रेस करते हैं तो, ठीक है। तो इस वजह से साउंड सिस्टम का निर्माण हुआ। साउंड सिस्टम हमारी वॉइस को एनहेंस करेगा, जिससे कि सामने वाले को अगर स्पीकर पोजीशन पर निर्भर करता है कि आपने स्पीकर्स कहाँ लगाए हैं, उससे निर्भर करेगा कि आप सारी ऑडियंस को कवर कर सकते हैं, यानी पीछे बैठा व्यक्ति भी आपको सुन सकता है जितना, उतना ही जितना आगे बैठा वाला व्यक्ति आपको सुन रहा है। तो ये एक साउंड सिस्टम की डिस्कवरी इस वजह से हुई ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एड्रेस किया जा सके। प्लस अगर आपका वॉइस पंच कम भी है, अब हर किसी व्यक्ति में वो बात नहीं है कि वो एकदम दमखम से इतना लाउड बोल सके, किसी की आवाज़ पतली होती है या हल्की होती है, उसे अगर एड्रेस करना हो तो क्या करेंगे? तो आप माइक्रोफोन्स का, स्पीकर का इस्तेमाल करेंगे और गेन वॉल्यूम सेट करके आप उसकी वॉइस दूर दूर तक पहुंचा सकते हैं और हर किसी की वॉइस को पहुंचा सकते हैं दूर दूर, हर प्रकार की वॉइस को। इस वजह से साउंड सिस्टम हुआ। अब साउंड सिस्टम तो हो गया भाई, इसके बाद रिकॉर्डिंग सिस्टम लाने की क्या ज़रूरत थी? रिकॉर्डिंग सिस्टम जाहिर सी चीज़ है, इसीलिए कोई भी चीज़ का रिकॉर्ड करने का सिस्टम यही रहता है कि ताकि इन फ्यूचर रेफरेंस के लिए आप उसका इस्तेमाल कर सकें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में उसका प्रचार प्रसार कर सकें, बांट सकें वो नॉलेज, वो बात, वो मैसेज जो एक व्यक्ति ने एक जगह बैठकर, एक जगह खड़े होकर दिया, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे। इसीलिए हमने रिकॉर्डिंग सिस्टम बनाए, भले वो वीडियो रिकॉर्डिंग हो, ऑडियो रिकॉर्डिंग हो या डॉक्यूमेंटेशन हो, जो भी प्रोसेस है, ठीक है। लेकिन डॉक्यूमेंटेशन में भी आप पढ़ रहे हैं या फिर हमने जब मैंने आज मान लीजिए यहाँ 40,000 या 50,000 लोगों को कोई एक बात बताई, प्रचार किया, किसी चीज़ का कोई मैसेज दिया, अब अगर आपको वो चीज़ जाननी है और उसका रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है तो क्या होगा? आप मुँह ज़बानी, लोगों की मुँह ज़बानी सुनेंगे कि भैया वहाँ पे ये बोला गया था, वहाँ ये बोला गया था, तो इसमें चीज़ें ऑल्टर हो जाती हैं। प्लस उसकी वो जो एनर्जी है वो भी ऊपर नीचे हो जाती है। जिस एनर्जी से मैंने वो लेक्चर दिया था या जो बात बताई थी, उस एनर्जी से कोई लिसनर थोड़ी वो चीज़ को रिपीट कर पाएगा, है ना, सीधी सी बात है। तो इस वजह से भी रिकॉर्डिंग सिस्टम का इस्तेमाल हुआ। ये मैं थोड़ा सा ब्रीफ दे रहा हूँ, क्यों? क्योंकि हम आगे जब फ़ायदे नुकसान पर आएंगे तो आपको मालूम चलेगा कि इन्हीं रीजंस की वजह से इस्तेमाल हुआ था और इसी में से फ़ायदे नुकसान निकल रहे हैं, ठीक है। अब साउंड एनहेंसमेंट हो गया, वॉइस पंच हो गया जो एक माइक्रोफोन आपको देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये कंडेंसर माइक्रोफोन है। कंडेंसर माइक्रोफोन ज़्यादातर Studio रिकॉर्डिंग्स में काम आते हैं क्योंकि इनका जो डायफ्राम है वो देख सकते हैं आप, बड़ा है थोड़ा, और इनका जो पोलर पैटर्न है वो ऐसा है कि यहाँ बैठे व्यक्ति की आवाज़ भी रिकॉर्ड हो रही है और वहाँ अगर कुछ चूंचा चूंचा हुआ वो भी इसमें रिकॉर्ड हो जाएगा, वहाँ घड़ी की आवाज़ भी इसमें रिकॉर्ड हो जाएगी। इसीलिए ये सिर्फ Studio एनवायरनमेंट में जहाँ पूरा क्या बोलते हैं उसको, वॉइस ट्रीटमेंट, आपने साउंड ट्रीटमेंट, साउंड प्रूफ करवा रखा है कमरा, तभी आप उसका अकूस्टिक ट्रीटमेंट जो भी उसको कहते हैं वो करवा रखा है, तभी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वगरना क्या होता है, लाइव म्यूजिक में इस तरह के माइक्रोफोन्स इस्तेमाल होते हैं जिसमें कि ये वाली क्वालिटी नहीं मिलेगी। सबसे पहले तो साउंड की, वॉइस की क्वालिटी, ऊपर से इनमें ये बेनिफिट है कि इसमें अगर मैं यहाँ बात करता हूँ तो ऐसा नहीं होगा कि वहाँ बैठे व्यक्ति की भी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, बहुत हल्की होगी, उतनी पंच में नहीं होगी, है ना। और इसके कई प्रकार आ जाते हैं डायनेमिक के। ये मैंने थोड़ा अच्छा वाला डायनेमिक ले रखा है जिसका पोलर पैटर्न ऐसा है, जिसका मुँह ऐसा है कि वो सिर्फ मेरी आवाज़ रिकॉर्ड करेगा, बाहर का साउंड इसमें ब्लीड होने के चांसेस थोड़े कम है, लेकिन कंडेंसर में ज़्यादा होते हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं। अब ये हेडफोन्स देखिए आप, इन हेडफोन्स को अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे हल्का सा फोम लगा हुआ है और ये बड़े ही पैक्ड हेडफोन्स हैं। नॉर्मल हेडफोन्स जैसे होते हैं ये वैसे नहीं हैं, ये Studio हेडफोन्स हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं और कान पे लगाते हैं तो एक होता है ना नॉइज़ कैंसलेशन, वो हल्की इसमें हो जाती है, भले ही आप बात कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं तो भी, क्योंकि आपके कान एकदम पैक हो गए। आप ऐसे हाथ लगा के देखिए तो आपको अपनी आवाज़ जो है वो अलग साउंड करेगी। अब आते हैं Studio रिकॉर्डिंग या माइक्रोफोन के यूज़ पर। जब आप माइक में बात करते हैं अब माइक मेरा इतना नज़दीक है, मुझे मालूम है कि इसका गेन कंट्रोल मेरे हाथ में है। गेन यानी इसका वॉल्यूम कंट्रोल, कि मैं कितनी इसकी वॉल्यूम बढ़ाऊं, कितनी कम करूं। प्लस मैंने हेडफोन्स भी लगा लिए, उनकी भी मैं वॉल्यूम कंट्रोल कर सकता हूं कि कितनी ज़्यादा कितनी कम। तो अगर मैं इस माइक का गेन बहुत कम रखूं और हेडफोन्स की वॉल्यूम फुल रख दूं, तब भी मुझे मेरे कान में मेरी आवाज़ बहुत एनहेंस्ड आएगी, बहुत ज़्यादा आएगी। तो ऑटोमेटिकली मैं क्या करूँगा, धीरे बात करने लगूंगा, हल्का बोलने लगूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि माइक्रोफोन है वो मेरी आवाज़ बढ़ा देगा। आगे एडिटिंग में, EQ में हम उसको चेंज करके उसकी वॉल्यूम और भी बढ़ा सकते हैं, है ना। मेरी ही वॉइस के मैं चार लेयर, चार ट्रैक चला दूंगा तो अपने आप वो बात आ जाएगी कि लाउड हो जाएगी मेरी आवाज़। ये एक उसका फ़ायदा है और यही इसका नुकसान भी है। क्यों? क्योंकि हम इसी ही वाले फ़ायदे का इस्तेमाल करके, इस वाली क्वालिटी का माइक्रोफोन का इस्तेमाल करने के चक्कर में क्या करते हैं, आवाज़ का पंच, जो नेचुरल पंच है वो खो देते हैं। माइक्रोफोन्स, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं, वॉइस पंच नहीं दे सकते। जो मेरी वॉइस का नेचुरल पंच है, जो लाइव अगर मैं गाता हूँ चार इंस्ट्रूमेंट्स के साथ बैठकर किसी को सुनाने में जिस पंच से मैं गाता हूँ, वो पंच माइक्रोफोन्स या एडिटिंग नहीं दे सकती। वो नेचुरल रियाजी पंच होता है, जो अगर आपके गले का रियाज है तो आपके गले में आता है या हाथ में आता है जब आप बजा रहे हैं कोई चीज़। तो माइक्रोफोन्स क्या कर सकते हैं या सॉफ्टवेयर्स क्या कर सकते हैं, उसको रिकॉर्ड करके ठीक है थोड़ा एनहांस कर सकते हैं, वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। अब देखिए, दो प्रकार की आवाज़ें मैं आपको करके बताऊंगा। एक ये आवाज़ जिसमें अभी मैं बोल रहा हूँ और एक ये आवाज़। अगर मैं इस आवाज़ में बात करने लग जाऊँ और आप सोचिए कि आप अभी तो माइक्रोफोन मेरे नज़दीक है और रिकॉर्ड हो रहा है तो मेरी आवाज़ फुल पंच में आपको सुनाई देगी, लेकिन यही अगर इस आवाज़ में कोई व्यक्ति मेरे सामने बैठा है और अगर मैं बात करूं उसे सुनाई नहीं देगा। तो उसे सुनाई देने के लिए मुझे थोड़ा सा पंच चाहिए। ये इस आवाज़ में मैं बोलूँगा तो हो सकता है कि एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर बैठा व्यक्ति मेरी आवाज़ सुन सके। अब अगर मुझे और दूर व्यक्ति को सुनाना है तो मुझे इस आवाज़ में बात करना पड़ेगा। अगर मैं इस आवाज़ में बात करता हूं तो वो पीछे बैठा व्यक्ति भी मेरी बात सुन सकता है, लेकिन अगर मेरे कोई नज़दीक बैठा है तो मुझे इतना ज़ोर से बोलने की ज़रूरत नहीं है। ये कुछ वॉइस लेवल्स होते हैं, वॉइस कंट्रोल है। ये माइक्रोफोन कंट्रोल भी एक तरह से आपको समझना होता है कि माइक आपके कितने नज़दीक है। इतना नज़दीक है तब आप कैसे बोलेंगे, इतना दूर है तो कैसे बोलेंगे। तो इसके चक्कर में हम क्या होता है, हमारा साउंड एनहेंस्ड आ रहा होता है तो हम हल्का गाने लग जाते हैं। अब मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। जैसे कि मैंने राजा महाराजा का एग्जांपल दिया कि वो लाउड बोला करते थे अवाम को एड्रेस करने के लिए, या कव्वाल की अगर बात करें तो कव्वालियाँ बड़ी लाउड होती हैं, उनकी गायकी बड़ी लाउड होती है। उसी तरह से हमारे संगीत में, शास्त्रीय संगीत में, भारतीय शास्त्रीय संगीत में कुछ घराने हैं, जैसे कि पटियाला घराना है, जैसे कि आगरा घराना है, अजराड़ा घराना है, बनारस घराना है, जयपुर है, दिल्ली है, इस प्रकार के कई सारे, ग्वालियर है, इस प्रकार के कई सारे घराने हैं जिनमें गायकी भी होती है, वादन भी होता है, नृत्य भी होता है। अजराड़ा की बात करें या बनारस की बात करें या पटियाला की बात करें, है ना, तो इनका जो साउंड लेवल है वो थोड़ा लाउड होता है। लाउड इन the sense ऐसा नहीं कि ख़राब, शोर-गुल की बात नहीं कर रहा हूँ, लाउड इन the sense जिसमें दमखम होता है, थोड़ा पंच होता है। पटियाला की गायकी आप अगर सुनते हैं और उसके बाद आप बनारस की गायकी अगर आप सुनते हैं या अजराड़े का तबला अगर आप सुनते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि बड़े लाउड, बड़े दमखम वाले बोल इसमें होते हैं अगर तबले की बात करें, और गायकी में ताने जो हैं उसमें बड़ा बल होता है, बलपेंच का इस्तेमाल होता है, मेरखंड का इस्तेमाल होता है, तो लाउड होती है थोड़ी गायकी। अब उस गायकी का ये फ़ायदा है कि अगर आपने माइक नहीं भी लगाया है तब भी आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुना सकते हैं। जैसे कि अगर आप पंजाब की गायकी देखिए, उसमें माइक की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, पूरी पब्लिक की आप आराम से पूरी पब्लिक को एड्रेस कर सकते हैं बिना माइक के। अब अगर उनको माइक दे दिया जाए और माइक पे भी वो उसी पंच से गाएं तो क्या होगा, साउंड फटेगा, साउंड डिस्टॉर्ट होगा, साउंड एक्स्ट्रा लाउड होगा, फिर हमें यहाँ से वॉल्यूम सेट करनी पड़ेगी। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि माइक पे गाने का शऊर थोड़ा अलग होता है, लाइव गाने का शऊर यानी सेंस थोड़ा सा कॉन्शियसनेस आपको अलग रखनी पड़ती है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो दम खम रियाज से आता है, रियाज करने के बाद जो वॉइस में पंच आता है, जो मैं पटियाला या अजराड़ा या किसी भी घराने की बात करूं या किसी भी सिंगर की या वादक की बात करूं जिसकी कला में वो दम है, यानी वॉइस में या हाथ में वो दम है, वो रियाज से आया है। अब इसका मतलब ये नहीं कि आपका साउंड सिस्टम आ गया तो आप उस रियाज को बंद कर दें ये सोच कर कि अरे यार साउंड तो एनहेंस हो ही जाएगा, या फिर हेडफोन्स लगाने के बाद जो एनहेंस्ड साउंड आ रहा है तो आप हल्का गाने लगे। इसीलिए आपने देखा होगा स्टूडियो रिकॉर्डिंग्स में अक्सर क्या होता है, हेडफोन्स लगाए जाते हैं लेकिन दोनों कानों पे नहीं, एक ही कान पे हेडफोन लगाते हैं ताकि उसमें ट्रैक, मेट्रोनोम या जो भी सपोर्टिव आपको इंस्ट्रूमेंट मिल रहा है वो मिलता रहे, और दूसरे कान से आपको नेचुरली अपने डायरेक्ट आपकी साउंड जो है वो सुनाई देती रहे। तो ये क्यों ज़रूरी है? डायरेक्ट साउंड सुनाई देगा तो आपको अपना सुर सुनाई देगा, आपको बारीकी, आपकी नेचुरल टोन सुनाई देगी। लेकिन क्या होता है, हेडफोन्स लगाने के बाद जो एनहेंस्ड साउंड आ रहा है वो हमें लगता है कि भैया पंच आ तो रहा है, फिर हमें हल्का हल्का गाना शुरू कर देना चाहिए। जैसे कि अगर मैं माइक पे गाऊंगा तो मैं कैसा गाने लग जाऊंगा,
आ आ आ आ ना।
मैं इस पंच के साथ गाने लग जाऊंगा, यानी इतना हल्का गाने लगूंगा क्योंकि मुझे मालूम है पहली चीज़ तो हेडफोन्स में मेरी आवाज़ लाउड आ रही है, दूसरी चीज़ मुझे मालूम है कि रिकॉर्डिंग में आगे मैं उसका गेन जो है बढ़ा सकता हूँ, लेकिन पंच नहीं बढ़ा पाऊंगा, वॉल्यूम बढ़ जाएगी खाली, है ना। तो अगर पंच देना है तो कैसे गाना पड़ेगा, भले ही माइक्रोफोन पे हो,
आ आ आ आ आ रे ना रे ना।
यानी इस पंच के साथ आपको गाने की आवश्यकता होनी चाहिए, यही आपका पंच रहना चाहिए। इनफैक्ट इससे ज़्यादा भी हो सके तो बहुत बढ़िया, क्योंकि आगे हम उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। और हाँ, but of course it depends कि आप किस प्रकार का गाना गा रहे हैं तो उस पर कैसा पंच आपको रखना है। ऐसा नहीं कि हर गाने को आप इसी पंच के साथ, या जो वो वॉइस मॉड्यूलेशंस अगर आप नहीं करें तो, है ना, वॉइस कल्चर का ख्याल नहीं रखें, तो ऐसा तो मैं आपको करने को नहीं कह रहा हूँ, बट एक पंच की बात कर रहा हूँ जो हेडफोन्स लगाने से या माइक का इस्तेमाल करने से हमें लगता है कि आ जाएगा, तो हम नेचुरली नहीं देते हैं और रियाज हमारा कम हो जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जो इसका फ़ायदा है उसका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन उसको नुकसान मत बनने दीजिए। नुकसान इसका यही है कि उस पर गाने से हमारी आवाज़ का दम खम ख़त्म हो जाता है, कम हो जाता है। और वो क्यों होता है? क्योंकि हमारी लापरवाही है। ऐसा नहीं कि हर व्यक्ति जिसका जो माइक पे गाता है उसकी आवाज़ का दम खम ख़त्म होता होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप सुखविंदर पाजी को देख लीजिए, है ना, या दलेर मेहंदी साहब को देख लीजिए। इनका मैं एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ because they have a very loud, very forceful, very punch वाली आवाज़ है इनकी, है ना। अब क्या होता है, हमें जब मॉनिटरिंग मिलती है हमारी, यानी मॉनिटरिंग यानी हमारा बैकअप फीडबैक हमें मिलता है साउंड का, तो ऑटोमेटिकली हमें लगता है कि यार लाउड आ तो रहा है तो हमें उतना पंच देने की ज़रूरत क्यों है। लेकिन अब पंच देने की ज़रूरत कहाँ पड़ती है? जब आप लाइव गा रहे हैं, बिना माइक्रोफोन के गा रहे हैं, तब क्या करेंगे? जब आपके साथ साजिंदे बहुत सारे बैठे हैं, तबले वाला है, हारमोनियम वाला है, ढोलक वाला है, सितार वाला है, सारंगी वाला है, इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, कीबोर्ड भी बज रहा है, गिटार भी बज रहा है। अब आपको एज अ सिंगर अपनी आवाज़ पेश करनी है तो आपकी आवाज़ का दम तो खत्म हो गया। और ये सारी बातें मैं विद एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ऐसा इसमें से एक भी बात नहीं है जो अनएक्सपीरियंस्ड है, है ना, जिसको मैंने झेला नहीं है, भुगता नहीं है। मैंने भी कुछ गलतियाँ करी हैं, उन्हीं को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये अपने को नहीं करनी है, ठीक है। तो जाहिर सी चीज़ है, अगर इतने सारे साज बज रहे हैं और फिर आपको अपनी आवाज़ उसमें खिलानी है और ऊपर लानी है, तो उसके लिए आपको दमखम चाहिए कि नहीं चाहिए, रियाज चाहिए कि नहीं चाहिए। लेकिन हाँ, जाहिर सी बात है, ऐसी सिचुएशन में ही माइक्रोफोन्स का इस्तेमाल और भी ज़्यादा होता है कि भैया सबकी वॉल्यूम हम थोड़ी सी कम रख लेंगे, सिंगर की थोड़ी ज़्यादा रख लेंगे, लेकिन वॉल्यूम ज़्यादा रख लेने से वो पंच नहीं आ जाएगा। तो पंच को न खोएं, माइक्रोफोन की इस नेगेटिविटी से हम बचें, माइक्रोफोन का इस्तेमाल करें, हम डायनेमिक का भी इस्तेमाल करें, कंडेंसर का भी, हर प्रकार के अच्छे से अच्छे माइक्रोफोन का इस्तेमाल करें, लेकिन दम खम को खोने की आवश्यकता नहीं है। मॉनिटरिंग के चलते उसके चक्कर में अपनी आवाज़ को हल्का करने की ज़रूरत नहीं है। मेलोडी के चलते आप ठीक है थोड़ा बहुत मॉड्यूलेट करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सुर के चक्कर में हम दम खत्म कर दें आवाज़ का, वो नहीं होना चाहिए। पूरे दम के साथ, पूरा मुंह खोल के, पूरी लाउडनेस के साथ, पूरी अंदर से आवाज़ आए, पेट से आपका अनहद नाद निकले और उसके बाद आप उसमें मेलोडी लाएं। ऐसा नहीं कि मेलोडी के चक्कर में हम वॉइस को बिल्कुल ही दबा दें, बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये कुछ कुछ चीज़ें समझ आ गई होंगी माइक्रोफोन के बारे में कि इसमें कैसे वॉइस का कंट्रोल से खेला जाता है, कैसे चेंज किया जाता है, तो उस पर आप काम करेंगे मेरे ख्याल से। और ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया आपका, और ऐसी ही जानकारियाँ मैं और भी लाता रहूँगा। आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बहुत सारे चैनल्स हैं, Master Nishad प्रोडक्शंस है, संगीत धरा ऐप है, उसको डाउनलोड करें, म्यूजिकल बडीज़ है, the music flow है, इनको सब्सक्राइब करें। यहाँ पर भी नए नए वीडियोज़, नई नई चीज़ें हम बता ही रहे हैं। और जैसा कि हमेशा कहा है मैंने, विधिवत ढंग से अगर सीखना है तो क्लास को ज्वाइन कीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पर आ ही रहा है, व्हाट्सएप कर दीजिए और ऑनलाइन क्लास हमारी ज्वाइन कर लीजिए। शुक्रिया।